जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्यों, लाडलो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली ये है SSC GD की कट ऑफ को लेकर, और किसके लिए, उत्तराखंड वालों के लिए। उत्तराखंड की पहाड़ियों में जिसा लागे से मैं आ गया कति लंदन, मन ईसा लागे से। तो उत्तराखंड वाले जितने भी लाडले हैं बहुत सारे कमेंट करें सर उत्तराखंड का अभी तक वीडियो नहीं आया। ये आपका वीडियो है कि उत्तराखंड से फिजिकली कट ऑफ कितनी जा सकती है, मेडिकली कट ऑफ कितनी जा सकती है और फाइनल मेरिट के आपके अनुमानित आंकड़े क्या हो सकते हैं कि इतनी आपकी मेरिट जा सकती है। साथ ही लाडलो आपको एक चीज़ और बता दूं कि 1 मार्च से मेडिकल बैच शुरू हो रहा है, प्री मेडिकल टेस्ट। अगर आपको मेडिकल के लिए आना है तो आप आ सकते हैं, ठीक है। मेडिकल जांच कराने के लिए अगर आपको लगता है आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको पहले से मेडिकल करा लेना चाहिए। तो इसके लिए आपका स्वागत है, अकेडमी आ सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर लीजिए। अगर आप फिजिकल के लिए आना चाहे तो भी अकेडमी आ सकते हैं। देखिए लाडो, पिछली बार जो फिजिकल की कट ऑफ गई थी जनरल एरिया उत्तराखंड से, वो गई थी इकसठ परसेंट पर। कितने परसेंटेज पे? इकसठ पर। तो इस बार सर कितनी जा सकती है? तो इस बार जाने के चांसेस है नाइन्टी, नाइन्टी सिक्स या नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फोर, इन तीन नंबरों के बीच में आपकी फिजिकल कट ऑफ रहने वाली है जनरल एरिया से जनरल कैटेगरी की। लोवेस्ट पिछली बार गई थी पचपन, यानी अगर आप एसटी कैटेगरी से हैं या आप गर्ल है तो आपकी जाने के कितने चांसेस है, तो मैं आपको बता दूं अगर आपके नवासी या अठासी के आसपास नंबर है तो आप फिजिकल के लिए क्वालिफाई हंड्रेड परसेंट हो जाओगे, ठीक है। अब बात करते हैं कि मेडिकल के लिए क्वालिफाई होने के लिए कितने नंबर होने चाहिए। तो जहां पर हमने यहां पर छियानवे के आसपास कहा, वही आंकड़ा आप हंड्रेड पे ले जाइए। यानी जिस बच्चे के हंड्रेड नंबर एक सौ साठ में से उत्तराखंड का रहने वाला है, जनरल कैटेगरी का, अगर उसके सौ नंबर है तो फिजिकल तो क्वालिफाई करेगा ही करेगा, वो मेडिकल की लिस्ट में भी उसका नाम आने का पूरे पूरे चांसेस है। अगर लोवेस्ट यानी लो से लो लड़कियों के लिए कितनी जा सकती है, तो लड़कियों के लिए अठासी जैसे मैंने बताया, तो अठासी या मैक्सिमम नवासी या नब्बे इसी नंबर पर रहने वाली है, क्योंकि पिछली बार भी लड़कियों की कट ऑफ फिजिकल के बाद में बढ़ी नहीं थी, सीधी फाइनल मेरिट ही बढ़ी थी, ठीक है लाडलो। अब बात करते हैं कि फाइनल मेरिट उत्तराखंड से कितनी जा सकती है। तो फाइनल मेरिट उत्तराखंड से कितनी जा सकती है इसके बारे में अगर हम सोचे तो BSF से जा सकती है। देख लीजिए पिछली बार गई थी तिहत्तर, सीआईएसएफ की हाईएस्ट गई थी सतहत्तर, एसएसबी की चौहत्तर, ITBP की सतहत्तर और एआर की पिछहत्तर। तो इस बार उसका अनुमान क्या है कि कितने नंबर वाला का अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता है तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा। देखिए मैं बता रहा हूं जनरल कैटेगरी के लिए, अगर जनरल कैटेगरी से उत्तराखंड से जिस बच्चे के एक सौ बीस नंबर है वो अपना सिलेक्शन मान सकता है कि उसका सिलेक्शन हो जाएगा, उसके पूरे पूरे चांस है सिलेक्शन होने के। जिसके कितने नंबर है, एक सौ बीस नंबर है, उसके पूरे पूरे चांस है। अगर वही बच्चा एससी या एससीटी से है, एससी एसटी या लड़की है, तो उनके लिए कितनी जा सकती है, तो मैं बताऊं उनके लिए जो ये कट ऑफ है वो एक सौ दस के आसपास रहने वाली है। अगर एससी एसटी की बात करें तो एक सौ आठ के आसपास रहने वाली है final cut off, यानी अगर इतने नंबर है तो आपका सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेस है लाड लो, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।